तो प्यूर्टो रिको के रहने वाले एमिलियो फ्लोर्स मार्केज, जिनकी उम्र 112 साल और 326 दिन है, वो अब दुनिया के सबसे बुजुर्ग जीवित व्यक्ति बन चुके हैं। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स ने बुधवार को इसकी घोषणा कर दी है। दरअसल साल 1908 में सैन जुआन की राजधानी प्यूर्टो रिकान की राजधानी की कोरोलिना में मार्केज का जन्म हुआ था। वहीं Guinness book of world record बनाने के बाद मार्केज ने एक इंटरव्यू के दौरान कहा कि मेरे पिताजी ने मुझे बेहद प्यार से पाला और मुझे सभी से बहुत कुछ सीखने को मिला। उन्होंने हमेशा मुझे और मेरे भाइयों और बहनों को अच्छा करते हुए करने को दूसरों के साथ सब कुछ साझा करने के लिए कहा। साथ ही ये भी कहा कि मसीहा हमेशा हमारे अंदर रहता है। वहीं 11 भाई बहनों में दूसरी बड़ी संतान और माता-पिता के पहले जन्मे बेटे मार्केज ने अपने परिवार के लिए गन्ने के खेत में काम किया और केवल तीन साल तक स्कूल से शिक्षा प्राप्त की। वहीं उनकी पत्नी एंड्रिया प्रेस्डी फोल्स की मौत हो चुकी है। पचहत्तर साल की उम्र में साल 2010 में उनकी मौत हो गई थी, जिनसे मार्केज के चार बच्चे हैं। अमेरिकी अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के जजों की फहरिस्त में एक और भारतीय जज का नाम शामिल हो गया है। राष्ट्रपति ने शालिना डी कुमार को मिशिगन का फेडरल जज नामित कर दिया है। शालिना मिशिगन का फेडरल जज बनने वाली न सिर्फ पहली भारतीय हैं, बल्कि वह पहली एशियाई हैं जो इस पद पर पहुँची हैं। व्हाइट हाउस ने जानकारी दी है कि शालिना को सिविल और क्रिमिनल दोनों तरह के मामलों की अच्छी जानकारी है। शालिना डी कुमार 2007 से ईस्टर्न डिस्ट्रिक्ट ऑफ मिशिगन में Oakland county sixth circuit court में सेवा दे रही हैं। उन्हें 2018 में मिशिगन सुप्रीम कोर्ट ने इसी कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया था। व्हाइट हाउस ने बताया है कि मुख्य न्यायाधीश के पद पर रहते हुए शालिना को दीवानी और फौजदारी दोनों ही तरह के मामलों का अनुभव रहा है। इसके अलावा शालिना कई अन्य महत्वपूर्ण पदों पर रही हैं। शालिना मिशिगन में पहली दक्षिण एशियाई मूल के न्यायाधीश होंगी। शालिना ने उन्नीस सौ तिरानवे में मिशिगन विश्वविद्यालय से स्नातक की और उन्नीस सौ छियानवे में उन्होंने University of Detroit Mercy School of Law से पढ़ाई की। मिशिगन के पूर्व गवर्नर जेनिफर ग्रानहोम ने न्यायाधीश जीन श्रेल्स के सेवानिवृत्त होने से रिक्त पदों का भरने के लिए 20 अगस्त 2007 को शालिना को ऑकलैंड काउंटी में सिक्स्थ सर्किट कोर्ट का न्यायाधीश नियुक्त किया था। इसके बाद शालिना 2008 में अदालत के लिए चुनी गई और फिर 2014 में वह दोबारा न्यायाधीश पद के लिए चुनी गई। तो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने बुधवार को कहा कि जब तक भारत जम्मू कश्मीर का विशेष दर्जा हटाने के अपने फैसले को वापस नहीं लेता, तब तक पाकिस्तान पड़ोसी देशों के साथ राजनयिक संबंध बहाल नहीं करेगा।
भारत ने 5 अगस्त 2019 को संविधान के अनुच्छेद 370 के तहत जम्मू कश्मीर का विशेष दर्जा खत्म कर इसे दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांट दिया था। खान ने नेशनल असेंबली को अपने संबोधन में कहा, मैं साफ कर देना चाहता हूं कि जब तक भारत 5 अगस्त 2019 के गैर कानूनी कदमों को वापस नहीं लेता, तब तक उसके साथ राजनयिक संबंध बहाल नहीं होंगे। खान ने कहा कि समूचा पाकिस्तान अपने कश्मीरी भाइयों और बहनों के साथ खड़ा है। उनका यह बयान दोनों देशों के बीच अनौपचारिक बातचीत की खबरों के बीच आया है, जिसके बाद फरवरी में नियंत्रण रेखा पर संघर्ष विराम हुआ था। हालांकि संबंधों को सामान्य करने के लिए और कोई गतिविधि की सूचना नहीं है। जम्मू कश्मीर से विशेष दर्जा हटाए जाने के बाद से पाकिस्तान ने भारत के साथ कारोबार स्थगित कर दिया था और दोनों देशों के बीच संबंध निचले स्तर पर पहुंच गए थे। चलिए इसी खबर के साथ इस बुलेटिन में बस इतना ही। अब बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Aaryaa News.